क्या आपके मोबाइल में भी ऊपर नोटिफिकेशन आ रहा है, वो प्रॉब्लम आ रही है, यानी कि नोटिफिकेशन दिखाई नहीं दे रहा है? जिस प्रकार से मेरे मोबाइल में देखिए ये नोटिफिकेशन दिखाई दे रहा है, और कई बार क्या होता है नोटिफिकेशन दिखाई नहीं देता है, तो इसको हम कैसे ठीक करें। देखिए इसको ठीक करने का एक बेस्ट तरीका आज आपको मैं सिखाऊंगा। वीडियो को लास्ट तक बहुत ज़रूर करते रहना। आपको सबसे पहले क्या करना है, देखिए वीडियो को लास्ट तक देखते रहना है। आपको जाना है देखिए अपने मोबाइल की सेटिंग में। मोबाइल की सेटिंग में जब आप जाओगे ना तो यहाँ पर आपको देखिए एक ऑप्शन दिखाई देगा नीचे की तरफ, यानी कि इसको ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है। सबसे पहले यहाँ पर एक नोटिफिकेशन एंड कंट्रोल सेंटर नाम से एक ऐप है, यानी कि एक सेटिंग है, इसको आपको कर देना है ओपन। जब आप इसको ओपन कर दोगे ना तो यहाँ पर आपके सामने कई ऑप्शन आ जाएंगे, लेकिन हमें क्लिक करना है देखिए ऐप नोटिफिकेशन। ऐप नोटिफिकेशन पर क्लिक करेंगे ना तो यहाँ पर देखिए जिस भी ऐप का नोटिफिकेशन नहीं आ रहा है उसमें प्रॉब्लम ये होगी कि उसका नोटिफिकेशन बंद होगा। ये देखिए ये रहा, यहाँ पर जब आप इसका ब्लू हो जाएगा तो इसका नोटिफिकेशन आना शुरू हो जाएगा और इसका ऑफ हो जाएगा तो नोटिफिकेशन आने बंद हो जाएंगे। यहाँ पर आपको एक सेटिंग और दिखाई देगी, सॉर्ट बाय टाइम रिवर्ल्ड, इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पर देखिए sort by number of notification. कई बार आपने देखा होगा कि आपके ऐप के अंदर व्हाट्सएप के अंदर मैसेज आते हैं तो एक दो तीन चार इस प्रकार से एप्लीकेशन यानी नंबर दिखाई देते हैं, वो आपको करनी है तो आप इस पर क्लिक कर सकते हैं। Apps that can show notification, यानी कि आपके ऐप्स के नोटिफिकेशन बंद करने हैं तो आप इसको कर दीजिए, और कांट शो पर करना है तो इस पर कर दीजिए, दिखाना है तो ऊपर वाले पर क्लिक कर दीजिए। आपको करना क्या है वो इसमें आप कर सकते हैं। आपको देखिए मान लीजिए प्ले स्टोर का बंद करना है तो इस प्रकार से दबा देना है, अगर ऑन करना है तो इस प्रकार से आपको ऑन कर देना है। आपके जो नोटिफिकेशन है वो दिखाने स्टार्ट हो जाएगा ऊपर की तरफ। मान लीजिए मैं ये स्क्रीन रिकॉर्डर का नोटिफिकेशन बंद करता हूँ तो देखिए यहाँ पर ये बंद हो जाएगा, यहाँ से ये दिखाई दे रहा है। ये प्रॉब्लम अलग है, इसको ऑफ करने के लिए आपको स्नूज करना होगा तभी आपकी ऑफ हो जाएगी। ये नोटिफिकेशन अलग है। अब देखिए आप इस प्रकार से नोटिफिकेशन को ऑन ऑफ आसानी से कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लेना। मिलते हैं हम दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Thank.